Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and guys I am super excited क्योंकि finally Tailwind CSS version 4 जो है वो आउट हो चुका है। फिलहाल वो अभी अपने अल्फा स्टेज में है, then beta and then stable पे वो जाएगा। लेकिन जो अल्फा स्टेज है गाइस वो देख के मुझे लगा यार अब तो Tailwind CSS को एक ट्राई देना बनता है, you know because I am not a huge fan of Tailwind CSS to be very frank, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं वो इनलाइन css जैसा लगता है एंड मैं बाय डिफॉल्ट सब कुछ जो डिफॉल्ट css है उसके थ्रू करता हूँ या तो स्टाइल कंपोनेंट। बट ये जो वर्जन 4 मैंने देखा एंड कुछ दिनों से मैं थोड़ा ट्राई कर रहा था, मुझे लगा यार ये तो सही है। आप खुद इमेज देख सकते हो बैकग्राउंड में, ये देखो पहले जो वर्जन 3 था Tailwind CSS को यूज़ करने के लिए what we need to do, like एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल चाहिए, लाइक ओवर here आप देख सकते हो एक कॉन्फ़िगरेशन का फाइल लगता है। एंड देन गाइस आपको मेन रूट फाइल पे इस तरीके से बेस हो गया, कंपोनेंट यूटिलिटीज़ को गाइस आपको ऐड करना पड़ता था। बट अगर आप देखोगे here we have our simple like version 4, जो कि कहीं ना कहीं आपको लगेगा यार ये तो कितना ईजी लग रहा है, ऐसा लग रहा है एक css लिख रहा हूँ मैं, जस्ट एक इंपोर्ट किया हमने, वो जो तीन है उसकी अब हमें बेसिकली ये जो तीन है इनकी अब हमें बिल्कुल नीड नहीं, जस्ट एक इंपोर्ट हमारा काम हो गया। ये जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है वो तो अब हमें चाहिए भी नहीं वर्जन 4 में। एंड ये कुछ दिख रहा है ये वाला जो पार्ट, ऐसा लग नहीं रहा जैसे हम css में वेरिएबल्स क्रिएट करते थे, तो सेम अब हम यहाँ पे इस तरीके से वेरिएबल्स क्रिएट करना है, खत्म। और बाय डिफॉल्ट वो जो क्लासेस का नाम है वो तो है ही। तो मतलब अब इतना ईजी हो गया, मुझे लगा यार कहीं ना कहीं ये css जैसा मुझे फील दे रहा है। एंड पूरी दुनिया खाली Tailwind Tailwind एंड बहुत सारे फ्रेमवर्क्स में तो बाय डिफॉल्ट ये Tailwind आ ही चुका है, तो इसको ट्राई देना जरूर बनता है। You know if you want to be a developer successful basically, जिसको लाइक समय के साथ चलना जरूरी है, तो Tailwind CSS एक उस तरीके से हो चुका है कि आपको आना चाहिए, एटलीस्ट बेसिक तो भी आना चाहिए। So that's why guys version 4 जो आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कैसे आप इसका यूज़ कर सकते हो, एंड बिलीव में आपको बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। सबसे पहले तो guys happy birthday to Adam, basically he is the creator of Tailwind CSS and luckily मुझे नहीं आइडिया था इनका बर्थडे आज, बट यहाँ पे आप हम देखते हैं तो it's like 12 hours ago turn 37 today. So maybe obviously मैंने चेक नहीं किया बट I guess इनका birthday, so once again happy birthday. And इन्होंने ही पोस्ट लिखा था गाइस, आप अगर आप देखते हो यहाँ पे हेयर इज अ पोस्ट जहाँ पे कंप्लीट बताया है आ, ये जो वर्जन 4 अल्फा में जो भी है, ठीक है। सो लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको चेकआउट कर सकते हो। But the best thing is आज के टाइम में हर एक चीज़ एकदम फास्ट हो रही है, बड़ी बड़ी चीज़ एकदम छोटी छोटी होती जा रही है। So this is what version 4 is all about Tailwind CSS का, जहाँ पे now they introduce a totally new engine for their version 4 जिसका नाम है ऑक्साइड। एंड इन्होंने बेसिकली यूट्यूब वीडियो पे बहुत ऑसम तरीके से बताया था why Tailwind CSS is the future, basically क्यों लोगों को ये यूज़ करना चाहिए, राइट। सो आप इस वीडियो को एक बार चेकआउट कर सकते हो उनके यूट्यूब चैनल पे, I guess, है ना। तो ये जो ऑक्साइड है गाइस, ये इनका एक न्यू इंजन है जिनको इन्होंने रस्ट पे लिखा है, साथ ही साथ जो बाय डिफॉल्ट है वो सभी तो टाइप स्क्रिप्ट पे ही मिलेगा। एंड एक डिपेंडेंसी इन्होंने बताई है that is your lightning CSS।
तो अब हुआ ये ना, ये जो लाइटनिंग css के चलते ये जो ऑटो प्रीफिक्सर था, ये पोस्ट css, अब ये सब कोई किसी की नीड नहीं है वर्जन 4 में। मतलब इतना ईजी हो गया है कि लाइक अब होता ना, जैसे हम नॉर्मल css डॉट css लिखा काम खत्म, वैसे Tailwind में भी एक पैकेज, आ, इंस्टॉल किया खत्म। मतलब इतना ईजी हो चुका है, इतना ऑसम है ये। एंड और भी बहुत सारी चीज़ें जो गाइस आपको मज़ा आ जाएगा। एंड बता रहा है ये जो न्यू इंजन है ना, this is your 10 times faster, मतलब 10 गुना फास्ट है। आप समझ रहे हो लाइक ये बहुत ही बड़ी बात होती है। एंड बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे गाइस आप अगर पढ़ोगे तो आपको I guess ज़्यादा बेटर समझेगा। And, uh, zero configuration this time तो लाइक कुछ करना ही नहीं अब। बट, uh, अब ये ऐसा है कि मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे आप यूज़ कर सकते हो। Though it's in alpha stage, अभी आपको प्रोडक्शन के लिए इसको यूज़ नहीं करना है, बट हाँ आप प्रैक्टिस जरूर कर सकते हो, आपको हाथ बैठ जाएगा, ठीक है। एंड एक चीज़ मैं चाहता हूँ गाइस, आप में से बहुत सारे लोग आई थिंक बहुत समय लंबे समय से Tailwind CSS यूज़ कर रहे हैं। सो कोई ऐसे क्लासेस है जिसको आपने फाइंड आउट किया एंड आपको लगा दिस इज इट, ये है वो क्लास जिसके चलते अब मैं लाइक Tailwind पे काम करूंगा और मुझे बहुत ईजी लगने वाला है। तो वैसी कोई क्लास या प्रॉपर्टी अगर आपको मिलता है तो guys let me know in the comment section, मेरी भी हेल्प हो जाएगी एंड बहुतों की भी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। सो, uh, हम चलते हैं थोड़ा सा नीचे, डोंट वरी लिंक मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, है ना। एंड थोड़ा सा हम नीचे चलते हैं हाउ टू इंस्टॉल। ये देखो यहाँ पे लिखा है ट्राई आउट द अल्फा, हम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए सिर्फ हमें एक ये लाइक, uh, पैकेज इंस्टॉल करना है, Tailwind CSS, बस ये एक वर्ड ऐड करना है क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये तो रहेगा वहाँ वीट में हमारे पास, और ये एक इंपोर्ट करना है। एल्स पहले आप देखोगे तो गाइस इस तरीके से ये दो लाइन, फिर कॉन्फ़िगरेशन फाइल जिसकी अब हमें बिल्कुल भी नीड नहीं है, फिर ये बेस कंपोनेंट यूटिलिटीज जो हमें ऐड करना पड़ता था, अब लाइक कुछ भी नहीं करना है यार अब तो, लाइक जस्ट एक लाइन ऐड की, Tailwind ऐड कर दो ताकि भाई पता लगे कि हम Tailwind as, as a styling use कर रहे हैं, एंड ये बस इंपोर्ट करना है, खत्म। सो, सबसे पहले गाइस आपको इसके लिए वीट इंस्टॉल करना पड़ेगा। And if you really don't know what is Vite then guys you need to wake up, like आपको समझना, क्योंकि वीट ही है। अब इवन React बोल चुका है कि क्रिएट React App यूज नहीं करना है, वीट ही यूज करना है if you want to work with React. So link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो मिलेगा, इट्स सुपर ईजी। आप वीट के साथ बहुत कुछ कर सकते हो। जस्ट हमें Tailwind के लिए चाहिए, मैं React जो एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करता हूँ फट से, उसमें हम वर्जन 4 ऐड करेंगे। सो बस आपको ये लिखना है, ठीक है। इसको मैंने कॉपी की, टर्मिनल ओपन करता हूँ एंड देन ये पेस्ट कर दी, तो ये वीट इंस्टॉल हो जाएगा मेरा। जहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम मैं रख देता हूँ, Tailwind ही रख देता हूँ मैं फिलहाल, कोई नहीं। वैनिला पे ही, वैनिला नहीं, React पे चलते हैं। मैं फिलहाल javascript के साथ जा रहा हूँ। एंड यार this is it. So we have this part we need to install, ठीक है, इंस्टॉल। ये एक बार इंस्टॉल हो जाता है, अब ख़त्म। इंस्टॉल होने के बाद वापस आपको यहाँ पे आना है, हमारा ये जो, uh, किस तरीके से हम Tailwind को इंस्टॉल कर सकते हैं वहाँ पे ये जो पार्ट है इसको आपको कॉपी करना है, ठीक है। So alright this is done. एक बार चेक कर लूँ फाइल बराबर है, सी ओके सब कुछ सही है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखना, पैकेज डॉट जेसन फाइल अगर हम चलते हैं, for the time being if you can see like यहाँ पे Tailwind का नामो निशान नहीं है, Tailwind आपको कहीं पे भी नहीं दिख रहा है। बट हाँ अब मैं इस अगेन टर्मिनल पे चलता हूँ, ये जो लाइन है यहाँ पे था उसको मैंने कॉपी किया एंड मैं एंटर हिट कर रहा हूँ। सो द मोमेंट मैंने एंटर हिट की गाइस ये मेरा इंस्टॉल हो जाएगा। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो, then add our plugin to basically ये वाले फाइल पे उनको ऐड करना है। एंड ये सब कुछ बाय डिफॉल्ट है, जस्ट ये वाला जो एक लाइन है ये हमें ऐड करना होगा एंड ये वाला जो एक लाइन आपको दिख रही है इसको हमें ऐड करना होगा, ठीक है। तो पहले हम इसको इंपोर्ट कर लेते हैं and yeah done, this is done and boom guys, see आप देख सकते हो यहाँ पे वी हैव आवर अल्फा, देखो वर्जन 4 है and here also it's a version 4, ठीक है। तो ये मेरा काम हो गया। एंड यहाँ पे बहुत क्लियरली आप देख सकते हो vite dot config dot J S file by default वो आता है, तो कॉपी करना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे जाइए, इसको इंस्टॉल कर दीजिए, ये जो Tailwind CSS था। एंड यहाँ पे आके ये वाला जो पार्ट है इसको कॉपी कीजिए, बेसिकली एरे के अंदर है वो, तो एक कॉमा दे दीजिए एंड पेस्ट कर दीजिए, this is it. So what you need to do, बस आपको इतना करना था, सिंपल। देखो कितना ईजी है। सो गाइस है ना, लाइक कितना ईजी है, बस एक चीज़ रह गया है and that is finally we need to import the Tailwind in our main CSS file. Basically अब हमें Tailwind को ग्लोबली यूज़ करना है, ठीक है। तो उसके लिए हमें ये एक लाइन जो है ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। इसको लाइक कॉपी कर लीजिए, मेन हमारा अगर सोर्स पे चलते हैं सो मेन डॉट नहीं इंडेक्स या, तो एक काम करते हैं, ये जो है इन सबको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, इसकी नीड नहीं है मुझे, जस्ट ये एक पार्ट रख रहा हूँ मैं, इसकी भी बेसिकली नीड नहीं है मुझे, ठीक है। जस्ट एक यहाँ पे रखा हुआ है, यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको मैंने पेस्ट कर दिया और ये इंटर के बदले मैं यहाँ पे अर्बनिस्ट यूज़ कर रहा हूँ फिलहाल, जस्ट टाइम पास, ठीक है। सो या गाइस इतना मैंने काम कर दिया है। अब यहाँ पे हम चलते हैं सी एल एस। अब ये जो एक बार डी I R देख लो, हाँ चलो सब सही है। तो कोई भी वीट के प्रोजेक्ट को अगर रन करना हो तो it's N P M run and then dev आपको लिखना पड़ता है। अगर आप पी एन पी एम यूज़ कर रहे हो तो P N P M dev लिख सकते हो या बर्न यूज़ कर सकते हो, है ना। So it's a five one seven four, all right. Basically five one seven three पे ये रन होना चाहिए, बट मेरा एक फाइल ऑलरेडी वहाँ पे रन कर रहा है, सो डेट्स वाई वो आपको वैसा दिख रहा है। बेसिकली ये जो है आज हम क्रिएट करने वाले, सिंपल सा, बट आपको बहुत कुछ इसमें सीखने मिलेगा, ठीक है। तो अब वीट की मुझे नीड, एक सेकेंड, सो गाइस वीट की अब मुझे नीड नहीं है, मैं इसको हटाता हूँ and yeah this is it. So ये गाइस हमारा आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देता है जहाँ पे इंक्रीमेंट हो रहा है <laughs> बट ठीक है, ये हमारा काम हो चुका है, ठीक है। अब इसको मैं हटाता हूँ, हम चलते हैं हमारा जो app dot J S X file है, इसको भी एकदम क्लियर कर दो। सो गाइस यहाँ पे हम सिंपली इस तरीके से चलते हैं, यहाँ पे कुछ नहीं करना, अपना जो नॉर्मल ट्रेडिशनल जो कोड रहता है एच वन है ना, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ and we need to export, है ना, we have a default and then app, this is it. तो ये जो है हमारे मेन डॉट जेएसएक्स पे तो चल ही रहा, अपने को टेंशन नहीं है। यहाँ पे चलते एक बार रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस आप देख सकते हो कि वो कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा है, इत्तू सा <laughs> इतना छोटा सा दिखाई दे रहा है, बट ये अब हमें इसको खेलना है, अब हमें इसको कुछ इस तरीके से बनाना है, इस तरीके से इस पार्ट को with the help of Tailwind CSS version 4 ऐसा करना है, ठीक है। तो हम कैसे कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे एक, आप कह सकते हो कि मुझे थोड़े दो तीन डिव लगेंगे, तो मैं यहाँ पे इस तरीके से एक डिव ले लेता हूँ। चाहे तो मैं React फ्रैगमेंट भी कर सकता था, बट ठीक है एज इट इज़ मैंने छोड़ दी। चलो ठीक है, चलो finally we need to write the class name, ये तो आपको मालूम है। तो हम करते विड्थ स्क्रीन कर देता हूँ ताकि वो पूरा हंड्रेड परसेंट विड्थ ले ले, ठीक है। एंड बाय डिफॉल्ट मुझे सजेशन नहीं आ रहा है इसमें, पता नहीं, बट जो भी हो इस तरीके से मैंने कर दिया। एंड या फिलहाल अब इतना मैं रखता हूँ, ठीक है, इतना रखता हूँ तो किसी को कुछ पता नहीं चलने वाला क्या हो रहा है ये। बट हाँ एटलीस्ट अब मैं यहाँ पे फ्लेक्स रख सकता हूँ फ्लेक्स बॉक्स के लिए। And then we have a justify content center, लेकिन हमें यहाँ पे ये कंटेंट लिखने की नीड नहीं पड़ती। सो गाइस कंट्रोल एस सेव कीजिए, यहाँ पे आइए सिंपल इस तरीके से, तो आप देख सकते हो कि सेंटर पे तो आ चुका है हॉरिजॉन्टली, बट अगर आपको अब वो वर्टिकल चाहिए एकदम सेंटर पे, ठीक है, तो उसके लिए अब हमें चलना होगा सिंपल अलाइन आइटम सेंटर होता है ना, तो यहाँ पे आपको गाइस इस तरीके से आइटम्स एंड देन सेंटर लिखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप ये करते हो तो देखो सेंटर पे आ गए, चलो ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, अब हम चलते हैं हमारे index dot C S S file पे, एंड यहाँ पे उन्होंने बताया कि now we need to use this theme directory, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं आपको लेके चलता हूँ, सो, अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन्होंने दिखा है कि कैसे आप ये देखो रूट तो है, चलो अपनी जगह, ये देखो थीम के साथ ये लोग खेल रहे हैं, ठीक है। इस थीम के अंदर मैंने बताया ना, इट्स लाइक कि अब इस सी एस एस वेरिएबल ही आप कर रहे हो। ये देखो ना यहाँ पे इट्स लाइक कि हम सी एस एस वेरिएबल के साथ खेल रहे हैं। आपको क्या चाहिए आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। एंड एक ऑसम गिटहब का पेज है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस किस प्रॉपर्टीज़ के साथ आप खेल सकते हो, तो यहाँ पे सब कुछ बताया है। थीम आप देख सकते हो यहाँ पे कैसा है, कलर्स, लेट से मुझे अपना खुद का कलर चाहिए होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आपको आपका खुद का कलर चाहिए इन वर्जन फोर तो कुछ आप इस तरीके से जा सकते हो, hyphen hyphen colour hyphen and then आपका जो भी नाम होगा। So let's do it, hyphen hyphen colour hyphen में एक डिफॉल्ट रख देता हूँ या प्राइमरी कलर हम रख देते हैं इसका। ऑलराइट, दिस इज इट. तो ये मेरे पास एक कलर है, ठीक है। तो गाइस कंट्रोल एस सेव कीजिए। अब इसको कैसे लिखना है, देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको समझना पड़ेगा। एंड ऑलरेडी अगर आप कर रहे हो बहुत समय से तो आप देख सकते हो कि अगर आपको कलर चाहिए इन Tailwind CSS तो आपको गाइस कुछ इस तरीके से लिखना पड़ता है, टेक्स्ट एंड देन ये जो इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो आपको और बेटर समझेगा, लाइक अगर आपको कलर चाहिए तो बेसिकली यहाँ पे आपको टेक्स्ट एंड देन उसका जो भी आपका कलर है उसका नाम लिखना है। तो बेसिकली जो प्रीफिक्स है वो आपका टेक्स्ट होना चाहिए, ठीक है। वहाँ पे हम डायरेक्टली कलर लिखते थे सी एस एस में, यहाँ ऐसा नहीं है। सो, यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे चले, क्योंकि मुझे तो इसको देना है ना class name, you need to write the text and then guys यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा वो जो भी देखो सजेशन आ रहा है फिलहाल तो चलो अच्छी बात है, बट टेक्स्ट प्राइमरी मैंने लिख दिया, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, हमारा कोड ओवर here, तो आप देख सकते हो गाइस ये मुझे इस तरीके से ब्लू कलर में आ चुका है, जो कि अच्छी बात है, मतलब मेरा कलर काम कर रहा है, इसकी मुझे नीड नहीं है बाय द वे, ठीक है। अब मुझे इसका थोड़ा फॉन्ट साइज बढ़ाना है क्योंकि बहुत छोटा लग रहा है ये, तो यहाँ चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि फॉन्ट साइज के लिए आई मीन इनके पास कोई क्लास है या नहीं। थोड़ा नीचे चलते हैं एंड लेट्स सी, ड्रॉप है, स्पेसिंग है, या see here we have a font size. अगर अब आपको फॉन्ट के साथ खेलना हो तो आपको कुछ इस तरीके से हाइफन हाइफन फॉन्ट देन इस तरीके से चलना है, ठीक है। And by the way size लिखना ज़रूरी है। सो यहाँ पे हम चलते हैं हाइफन हाइफन फॉन्ट। आप गाइस आप बाय डिफॉल्ट भी लिख सकते थे, लेकिन मैं दिखा रहा हूँ कि कैसे आप यहाँ पे कर सकते हो खुद का। चलो नाइन एक्सएल कर देता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे वो वैल्यू नहीं थी, लेकिन मुझे थोड़ी बड़ी वैल्यू लगेगी। एंड मैंने रखा है इसको टेन रैम, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब ध्यान से देखना, ये इनिशियली ना कुछ चीज़ें हैं जो मुझे थोड़ा सा लाइक अजीब लगता था, डेट इज़ कि अगर मुझे कलर देना है तो टेक्स्ट हाइफन प्राइमरी, अब अगर मुझे फॉन्ट साइज देना है तो एटलीस्ट फॉन्ट एस हाइफन कुछ ऐसा कर देते, नहीं वो भी टेक्स्ट ही है, टेक्स्ट हाइफन नाइन एक्सएल। अब पता नहीं, बस ये है, ये आपका कलर है, ये आपका ये आपका फॉन्ट साइज है। इस तरीके से मैं यहाँ पे चलता तो एक सेकेंड इसको मैं हंड्रेड कर देता हूँ या हंड्रेड, तो बराबर है मेरा काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे काम मैं कर सकता हूँ, फॉन्ट वेट बोल्ड करना है मुझे तो फॉन्ट बोल्ड, फिर ये ठीक है, ये लाइक ये, ये मुझे सही लगा कि फॉन्ट बोल्ड हो गया यहाँ पे इस तरीके से। ऑलराइट, सो अब ना गाइस मुझे इनके बीच में थोड़ा सा स्पेस चाहिए। आ, स्पेस हम कैसे करते हैं, letter-spacing की हमें नीड होती है। तो अगर हम यहाँ पे चलते हैं तो जस्ट चेक कीजिए क्या यहाँ पे letter-spacing है, या there we have a letter spacing over here. So hyphen hyphen letter spacing and then hyphen के बाद आपको जो नाम देना हो आप दे सकते हो। एक काम करते हैं कि किसी एक को मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ ओवर हियर एंड यहाँ पे चल के पेस्ट कर देता हूँ। नॉर्मल के बदले मैं एक डिफ़ॉल्ट रख देता हूँ, ठीक है। डिफ़ॉल्ट पे मैं क्या करता हूँ गाइस, मैं रख देता हूँ पॉइंट टू रैम, है ना। तो अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो गाइस कितना सही हो चुका है ये। अब बस मुझे ये जो letter-spacing है उसको यूज़ करना है। सो कैसे करेंगे, अब यहाँ पे देखो मैंने पता है ये क्यों रख रहा हूँ इस तरीके से, ये देखो कलर भी टेक्स्ट है, फॉन्ट साइज भी टेक्स्ट है। अब letter-spacing क्या होना चाहिए था, लाइक एल एस कर सकते थे letter-spacing कुछ भी, बट यहाँ पे letter-spacing के लिए guys they have something called tracking, tracking and then आपको लिखना पड़ेगा वो जो भी मैंने लिखा बेसिकली वहाँ पे आई गेस या इट्स अ डिफॉल्ट, राइट। तो मैं जस्ट दिखा रहा हूँ कि जिन्होंने कभी आई गेस यूज ही नहीं की Tailwind, बट वो ये फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे तो ये देख लीजिए भाई letter-spacing को यहाँ पे आपको ट्रैकिंग लिखना पड़ेगा, तो कुछ ऐसा हो गया। अब लेट्स से इसको अगर मैं टू रैम कर देता तब आपको पता चलता देखो इनके बीच में कितना ज़्यादा गैप आ चुका है, लाइक बिटवीन टू लेटर्स उनके बीच में बहुत ज़्यादा गैप है, but I will go with three, तो it's fine. So now it's looking good, है ना। बट अब हम यहाँ पे चलते तो Tailwind का ना कलर अलग है, तो मैं ये स्पेसिफिक अलग कैसे कर सकता हूँ गाइस। तो अब वही आप क्या ही करोगे, आप सिंपल यहाँ पे चलिए, we have a span tag, right, हमने ऑलरेडी स्पैन वर्सेस डिप पढ़ा है, तो यहाँ पे हम चलते हैं। एंड उसी तरीके से मेरे पास एक और प्रॉपर्टी है यहाँ पे जो मैं इसको देना चाहूँगा, कलर स्पैन करके ये कलर मैंने दे दी। अब सेम यही चीज़ है, मुझे यहाँ पे चलना होगा, इसको class name and then text and then we have a span text and then we have a span, इस तरीके से, ठीक है। कंट्रोल एस सेव मैं करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, सो सी मेरा ये काम हो गया। Now I need a button, मुझे एक बटन लगेगा यहाँ पे। तो बटन कैसे लगेगा गाइस, यहाँ पे हम चलते हैं, so we have a बटन एंड यहाँ पे लर्न मोर में गाइस आप simple basically anchor tag use करना ज़्यादा बेटर रहता है यहाँ पे, बट जो भी हो मैं जस्ट दिखा रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको आगे देखो, एक काम करता हूँ अब गाइस आपको ऑलरेडी पता चल चुका है, तो बॉर्डर रेडियस है और स्पेसिंग के हमारे पास कुछ कोड है जो मैं पेस्ट कर रहा हूँ। सो गाइस ये दो प्रॉपर्टी मैंने सिंपली कॉपी पेस्ट कर दी है, सिंपल सा है, ठीक है, जिसमें से ये जो रेडियस है ना उसकी मुझे नीड है, ठीक है, फिलहाल अभी। अब ध्यान से देखिएगा, हम बॉर्डर रेडियस कैसे करते थे, नॉर्मल css में रेडियस ही करते थे, बट यहाँ पे guys you need to go with the rounded and then मैंने यहाँ पे रखा हुआ है what, it's a default. So मैं यहाँ पे इस तरीके से डिफ़ॉल्ट लिखूंगा, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो गाइस आपको इतना फिलहाल पता नहीं चल रहा है, बट हाँ वो वहाँ पे आ चुका है। क्यों, अभी आपको बताता हूँ। जैसे यहाँ पे आप वापस आपको टेक्स्ट यहाँ पे let's go with three XL, मतलब मुझे फॉन्ट का साइज है ये ऑब्वियसली। देन मुझे गाइस यहाँ पे एक बैकग्राउंड कलर मैंने दिया है, या it's a B G and then black. At least अगर इतना मैं करता हूँ एंड यहाँ पे चलता हूँ तो अब आपको थोड़ा बहुत तो भी इतना दिखाई दे रहा है, थोड़ा बहुत तो भी इस तरीके से दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी वो फील नहीं आ रही है बटन वाली, क्योंकि मुझे उनके बीच में स्पेसिंग चाहिए, बेसिकली पैडिंग चाहिए, है ना। तो अब हम पैडिंग कैसे कर सकते हैं, देखिए पैडिंग सिंपल है, वर्टिकल ऊपर और नीचे से मुझे पाँच एंड एक्स बेसिकली हॉरिजॉन्टल मैं दस दे रहा हूँ। इतना अगर मैं कर देता हूँ तो कहीं ना कहीं वो इतना औसम मुझे दिखाई देता है बेसिकली, ठीक है। एंड राउंडेड मैंने किया इसलिए एक, एक काम करते हैं, ये जो ब्लैक है, सो गाइस ये जो ब्लैक है इसके बदले let's go with yellow and all right guys, तो I guess ये ज़्यादा बेटर रहेगा। आप देख सकते हो कि इस पर कलर आ चुका है एंड अगेन फिर से वही नाटक है कि text and this time let's go with black, है ना। ऑल राइट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अभी ये जो दो पार्ट आपको दिखाई दे रहे हैं मुझे एक के नीचे एक लगेंगे, ठीक है। तो अगेन गाइस अगर आपने फ्लेक्स बॉक्स पढ़ा है तो बस एक चीज़ रह गया यहाँ पे flex direction column and is it a flex column, I guess it's a flex col, या परफेक्ट, मेरा काम हो गया ये। अब मुझे इनके बीच में स्पेस लगेगा, ठीक है, इनके बीच में मुझे स्पेस लगेगा। So that's why we have this spacing default मैंने ली है, एंड ये बाय डिफॉल्ट मैंने बनाया हुआ। तो अब यहाँ पे क्या करना होगा, दो it's a spacing but again आपको पी ही यूज़ करना पड़ेगा, हाइफन एंड देन मैंने वहाँ पे डिफॉल्ट रखा हुआ है, ठीक है। सो इस तरीके से मैं कर देता हूँ तो गाइस इनके बीच में मुझे इस तरीके से स्पेस भी आ गया। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा, जहां मैंने आपको दिखाया वर्जन फोर जो कि अल्फा स्टेज में उसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो एंड हमने किस में यूज़ की वो भी हमारे React प्रोजेक्ट में, क्योंकि React विद Tailwind बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। एंड एक चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा गाइस, आप डायरेक्टली Tailwind पे बिल्कुल भी जंप मत कीजिएगा। If you are totally beginners then I highly recommend please आप पहले इसका जो बेस है that is your actual CSS उसको सीखिए, क्योंकि अगर आपको css नहीं आता देन Tailwind तो गाइस आपको मतलब पता नहीं क्या ही हो जाएगा, क्योंकि css करने के बाद भी Tailwind बहुत सीखना पड़ता है। तो जिन्होंने css को सीखा ही नहीं तो उनके लिए तो Tailwind गाइस नेक्स्ट लेवल होने वाला है। दैट्स वाई मैं already world best CSS part one and then part two upload कर चुका हूँ। इस वीडियो को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। Once you are like okay कि भाई मुझे तो css आता है, तभी जाके आप Tailwind पे हाथ मारिए, वरना मुश्किल होने वाली है आपके लिए, मैं पहले ही बता रहा हूँ, क्योंकि दुनिया अलग हो जाएगी फिर।
समझ रहे हो? तो इसलिए गाइस ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। मैंने आपको वर्जन फोर दिखाया, इनिशियली भी मैंने आपके कह चुका हूँ कि आप में से बहुत सभी लोग ऑलरेडी Tailwind यूज़ कर चुके हो, तो कौन से ऐसे क्लासेस है जिसके चलते आपको लगा नहीं यार Tailwind तो मस्त है, css से बेटर है। अगर ऐसा फील अगर आपको आता है तो let me know in the comment section वो क्लासेस के नाम जो आप फ्रीक्वेंटली बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो, ठीक है। एंड साथ ही साथ कुछ चीज़ें मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे, ये तो बहुत ही कम था, ये तो कुछ भी नहीं है, सिंपल था इतना, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है। लेट्स से कि अगर आपको जो ऑटोमेटिक सजेशन वगैरह नहीं चाहिए है ना, जो आपने डिफाइन किया बस उतना ही आपको रिकमेंडेशन में दिखना चाहिए, then guys you can use one this, I mean you can use this property hyphen hyphen colour hyphen, ये जो एस्ट्रिक साइन लिखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड देन इनिशियल वैल्यू आपको देना जरूरी है। uh, ये सिर्फ कलर के लिए काम करेगा। लेट्स से फॉन्ट साइज के लिए आपको again hyphen hyphen font size hyphen ये फिर इनिशियल स्पेसिंग का अलग, आपका वो राउंडेड अलग, जो भी है गाइस आपको ये एक लाइन लिखना पड़ेगा जिससे जो ऑटोमेटिक सजेशन है उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का वो आपको नहीं दिखाई देगा। एंड लेट्स से कि गाइस अब आपको क्या चाहिए, Tailwind को एकदम स्क्रैच से आपको यूज़ करना है, कुछ रिकमेंडेशन नहीं, कोई थीम नहीं, कुछ नहीं, Tailwind आपको बस इंस्टॉल करना है एंड काम करना स्टार्ट कर देना। If you want that then guys आपको यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, उन्होंने बोला है कि नाउ हमने क्या किया था, ये वाला एक जो लाइन है ये ऐड की थी, राइट, ये Tailwind इंपोर्ट जो भी है ये css, बट उन्होंने कहा कि आप इसको छोड़ो, उसके नीचे की ये जो दो प्रॉपर्टी है बेसिकली लेयर से, इनको आप इंपोर्ट कीजिए एंड अपना काम स्टार्ट कर दीजिए। अब ये जो ऊपर जो था इसकी भी अब हमें नीड नहीं है, क्योंकि इसके चलते क्या होता था कि ये जो पर्टिकुलर कलर वाले जितने भी रिकमेंडेशन हमें मिलते हैं ना वो हमें नहीं मिलेंगे अब। लेकिन ये दो लाइन अगर आप लिख देते हो तो बिल्कुल स्क्रैच से लाइक आपको कुछ भी सजेशन नहीं, कोई थीम नहीं, जो एकदम प्योर Tailwind होता है ना वो आपका लाइक आप बेसिकली उस तरीके से काम कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि ना तो मेरे में सजेशन आ रहा है ना कुछ हो रहा है, ठीक है, बट एटलीस्ट मैंने आपको दिखाया कि कैसे आप इसको इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें आप इनको जरूर पढ़िएगा एंड एट द एंड में अगर आपको प्रोडक्शन के लिए चाहिए होगा इसको, देन आप बेसिकली इस पर्टिकुलर कमांड से इसको बिल्ड कर सकते हो। सो या गाइस this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये जो uh, अपना गिटहब का जो पेज है इसका भी मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे आप लाइक अपना खुद का कस्टम ऐड करके रख सकते हो यहाँ पे। एंड या गाइस बताना चाहूँगा ये जो css वाला वीडियो इसको देखना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, हम टारगेट रखते ज़्यादा नहीं, खाली 5000 लाइक्स का। कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा जो भी Tailwind लवर है स्पेशली उनको। And next target is 1 million subscribers. So guys अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा। जैसे ही इसका गाइस फाइनल वर्जन स्टेबल वाला आता है तो मैं कंप्लीट कोर्स बनाऊंगा वर्ल्ड बेस्ट Tailwind CSS वाला, ठीक है। Are you excited? If you are then guys please subscribe कीजिएगा। ऑलराइट गाइस, मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.